आजे विदियो के अधर विडियो के अधर और आज के इस वीडियो के अधर बॉक्स करने वाले हैं Realme 3 Pro को मैने कुछ ताइम पहले Realme 3 की अंबाक्षिंग की थी जो के non-pro variant है और ये phone पाकिस्तान के market के अंदर बहुत जादा successful रहा है और अब Realme 3 Pro Code 29th of May को लाँच किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर officially और इस टाइम ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हैं ये इसकी एक exclusive unboxing है तो इससे पहले किसी भी पाकिस्तानी ने इस फोन को unbox नहीं किया तो ये काफी interesting वीडियो है लेकिन इससे पहले कि मैं इसकी unboxing शो करूँ मैं आपको थोड़ी सी चीज़े clear करना चाहूंगा इस mobile phone के बारे में फर्स्ट और तो ये चीज़ clear कर दूँ कि अगर आप design वाली साइट से देखेंगे तो Realme 3 और Realme 3 Pro दोनों ही काफी हद तक similar phones हैं लेकिन अगर आप compare करते हैं in terms of internal specifications तो वहाँ पर सब कुछ ही upgrade कर दिया गया है आप camera की बात कर लें, आप processor की बात कर लें, आप RAM storage की बात कर लें उन सब चीज़ों के ऊपर हमें जो upgrade है वो Realme 3 Pro के अंदर देखने को मिली है इसके इलावा जहां तक बात है, इस mobile phone की charging technology की तो वहाँ पर भी आप लोगों के लिए काफी interesting किसम का surprise है तो Realme 3 Pro एक काफी interesting किसम की device है, इसकी unboxing करते हैं और देखते हैं कि ये phone कैसा है बाइदे वे, इस mobile phone की जो price है, वो description के अंदर मैं update कर दूँगा जैसे ये mobile phone लाइव होगा और इसकी जो price है वो reveal की जाएगी तो Realme 3 Pro का जो box है काफी हद तक Realme 3 की तरह ही बनाया गया है बस आपको यहाँ पर Pro लिखावा मिल जाता है जो कि इसको, Realme 3 को आपस में separate करते हैं बैक साइट पर कुछ details दी गई है जो कि मैं आपको शोग करना चाहूँगा और इनमें सबसे important detail इसका variant है जो कि 6GB, 128GB वाला है इसका 4GB और 64GB वाला variant भी पाकिस्तान के अंदर launch होगा तो वो जो variant है उसकी और इस variant की जो performance है more or less same होने वाली है क्योंकि यहाँ पर जो bottle neck है वो काफी हद तक आपका chipset बनेगा तो ज्यादा difference नहीं होगा लेकिन 128GB की जो इंटरन storage है उसका difference होगा box को open करते साथ ही आपको आपका silicon case देखने को मिल जाता है जो कि काफी normal silicon case है उसके इलाव आपके पास कुछ paper work है further in the box आपको आपकी device देखने को मिल जाती है जिसको यहाँ पर wrapper से मैं remove कर लेता हूँ और इसका जो sticker है उसको भी हम उतार लेते हैं और आप देख सकते हैं कि यह काफी खुबसूरत looking device है in fact यहाँ पर जो color है वो purple और black दिया गया है back side से यह देखने में काफी हद तक जो realme 3 है simple वाला उसकी तरह का यह phone लगता है तो आपको जादा differences देखने को नहीं मिलते हैं अगर आप इसको design wise compare करेंगे लेकिन अगर आप phone की बात करते हैं तो हम इसको turn on कर लेता हूँ और internally इसके अंदर काफी जादा differences है जिनके ओपर हम आगे चल कर बात करते हैं further in the box आपको जो चीज देखने को मिल जाती है वो है आपका power brick और आप यहाँ पर अंदर देख सकते हैं कि यह orange color के अंदर है जिसका मतलब यह है कि यह VOOC 3.0 को support करता है और इसकी जो total output rating है वो 20 watts है तो 5 volts 4 ampere के उपर यह आपके mobile phone को charge कर देगा और यह काफी interesting बात है क्योंकि जिस price tag में यह phones आ रहे हैं normally इस price tag में आपको out of the box कोई भी company quick charges provide नहीं कर रहे हैं यह काफी अच्छा step है other than that आपको यहां पर आपकी cable देखने को मिल जाती है जो के काफी हित तक ओपो की green cables आती है वूक चारजिंग वाली उन्हीं की तरह बनाई गई है तो phone यहां पर हमारा turn on तो हो गया है मैं इसको set up कर लेता हूं और उसके बाद बिलते हैं तो phone almost set up हो गया है अब यहां पर जो सेक्यूर्टी के मेज़ है वो रहते हैं और हम यहां पर face ID को securely ready कर रहे हैं और हमने raise to wake को भी on कर दिया है fingerprint scanner back पर मौझूद है और मैं इसको set up कर रहा तो मैंने एक और चीज़ notice की इसके design के बारे में जो मैं आपको भी बताता हूं मुझे पहले नहीं इसके बारे में ख़बर हुई लेकिन मैंने अभी अभी notice किया है और मुझे realme 3 और realme 3 pro के दर्मयान में एक difference देखने को मिला है जो के अगर आप दूर से लेख रहे हैं आपको नजर नहीं आएगा लेकिन अगर आप करीब से दोनों फोंस को compare करते हैं तो दोनों के design में एक बहुत बड़ा major difference ही है कि realme 3 जो है ये गंदा काफी हुआ हुआ है इसको छोड़ दें इस mobile phone के back side पर आपको जो camera's देखने को मिल रहे हैं वो 16 Megapixel का main sensor है और उसके साथ 5 Megapixel का depth sensor लगाया गया है backpuff fingerprint scanner है नीचे वरी side पर आपकी charging port और आपका headphone jack मौझूद है उसके लाव front side पर आपको जो screen देखने को मिलती है वो 6.3 inches की screen है और full HD resolution की है और आपने ये तो देखी लिया होगा कि इसका जो face ID का mechanism है वो काफी तेज है मैंने भी इसको open किया है तो ये फॉरण open हो गया है तो face ID का mechanism है उसमें कोई मसला नहीं है fingerboard scanner की speed के अगर आप बात करते हैं तो वो भी बहुत जादा तेज है तो all in all ये काफी solid device बनती है नजर आ रही है इसके इलावा इस device के अंदर जो एक चीज़ बहुत major change की गई है वो इसका selfie camera है जो कि यहाँ पर 25 megapixel का लगाया गया है और ये जो 25 megapixel का selfie cam है ये बहुत जादा detail प्रोवाइड करता है in fact अगर मैं यहाँ पर एक तस्वीर खेंच हूँ तो मैं आपको दिखा सकूँगा कि इसकी detail का level कितना है ये loading होने में थोड़ सा time ले रहा है और आपने एक और चीज़ notice की होगी कि इसने जब processing कर लिया तो इसने मेरे face को cut out करके थोड़ा सा bright कर दिया है इसके background जो है उसकी light को इसने थोड़ा सा कम कर दिया है क्योंकि मेरे back पर जो lights है वो मौझूद है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो detail है वो काफी जादा है तो आपको जो camera वाला department है वो realme 3 pro के उपर बहुत अच्छा देखने को मिलने वाला है और जहां तो बात है speed की तो यहाँ पर लगाया गया है snapdragon का 710 chipset जिसका मतलब भी है कि speed वाली side से तो आपको कोई मसला आ ही नहीं सकता क्योंकि यही chipset exactly यही chipset last year तक हमने 90 से 1 lakh की devices के अंदर भी देखा है तो यह जो mobile phone है अपने try stack के अंदर काफी है तक्किल करने वाला है अब इस mobile phone के उपर fortnite भी supported है जो के एक ऐसी game है जो जातर phones के उपर supported नहीं आती और बड़ी exclusive सी game है तो उसको भी हम इस पर test out करेंगे और इसके related में और वीडियो भी लेकर आने की कोशिश करूँगा वो थोड़ा से यह हो जाएगा कि आपको फरक पता लग जाएंगे दोनों phones के तो वो वीडियो आप लोग चाहते हैं मुझे comment से बता दीजाएगा और इस mobile phone के बारे में overall आपके क्या opinions है मैं वो भी जानना चाहूँगा comment section के ने अंदर लेकिन इससे पहले के हम इस वीडियो को end करें एक चीज़ जो कि मैं हमेशा हर वीडियो में भूल जाता हूँ वो है भाई sim slot situation जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँगा क्योंकि लोग कहते हैं भाई unboxing में यह बहुत important होती है तो भाई आप यहाँ पर दो sims और एक memory card at a single time डाल सकते हैं और आपको किसी भी किसम का कोई issue नहीं आने वाला तो मुझे आप लोग अपने first impressions के बारे में कताईएगा कि realme 3 pro आपको कैसा लगा है और इसके बारे में आपके first impressions क्या है और मैं कोशिश करूँगा कि इस के लिटेट जल से जल दूसरी वीडियो भी ले आऊँ तो इस वीडियो में इतना ही अपना ख्यार रिखेएगा नेक्स वीडियो में मुलागात होगी दिस इस बिलाल साइनिंग और अलाहाफेज